नेक्स्ट एग्जांपल है, example 1.2 कहता है find number of second in an year and write them in standard form. कहता है एक साल में आपके पास कितने सेकंड होते हैं, ठीक है, और आपने इस आंसर को किसमें लिखना है, आपने इसको साइंटिफिक नोटेशन में लिखना है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि अगर वन ईयर की बात की जाए तो वन ईयर में आपके पास क्या होते हैं, एक साल में कितने दिन होते हैं आपके पास 365, तो हमारे पास एक साल में होते हैं, इसलिए हमने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। ये आपके पास डेज आ गया, आपके पास वन ईयर इक्वल टू 365 डेज। अब नेक्स्ट बात की जाए कि 365 डेज़ में आपके पास कितने घंटे होते हैं, ठीक है, तो आपके पास वन ईयर इक्वल टू 365 डेज और आपके पास 24 आवर होते हैं एक डेज में, डेज डेज के साथ कैंसिल, तो आपके पास 365 को मल्टीप्लाई 24 करें तो आपके पास 8760 आवर आ जाते हैं। इसके बाद अगर बात की जाए कि एक साल में कितने मिनट होते हैं, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए कि 8760 अगर घंटे हैं एक साल में तो एक घंटे में आपके पास क्या होते हैं 60 मिनट, ये इसके साथ कैंसिल, तो एक साल में आपके पास जो मिनट की तादाद है वो five lakh sorry five twenty five six hundred आ जाती है, पाँच लाख पच्चीस हज़ार छः सौ मिनट आ जाते हैं। अब आपने इन मिनट को सेकंड में कन्वर्ट करने हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि वन ईयर में आपके पास five twenty five six hundred आपके पास आ गया, और इसको आपने ये मिनट थे और आपको पता होना चाहिए कि एक मिनट में आपके पास 60 सेकंड होते हैं, मिनट मिनट के साथ कैंसिल, और जब आप फाइव लाख पच्चीस हज़ार, फाइव ट्वेंटी फाइव सिक्स हंड्रेड को सिक्सटी के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आंसर three one five three six triple zero second आ जाएगा। तो आपसे पूछा गया था कि एक साल में आपके पास कितने सेकंड होते हैं और इसको आपने साइंटिफिक नोटेशन में लिखना है। अब साइंटिफिक नोटेशन में लिखने के लिए आप क्या करेंगे, यहाँ पे पॉइंट है तो इसको आपने यहाँ पे मूव करना है। यहाँ पे आपके पास आ जाएगा three point one five and to ten power. अब लेफ्ट की तरफ मूव कर रहे हैं तो आपके पास पावर क्या होगी, पॉजिटिव होगी। One digit, two three four five six seven, ten power seven second. तो आपके पास एक साल में three point one five into ten power seven second होते हैं।